नमस्कार साथियों, मेरा नाम है अक्षय और आपका स्वागत है drishti IAS चैनल की इस नए वीडियो में। ये हमारा नया प्रोग्राम है, आपको याद होगा इस प्रोग्राम की दो वीडियोस अब तक लाइव हो चुकी हैं। इस प्रोग्राम में बेसिकली हम जो इकोनॉमी की खबरें हैं, तो इस हफ्ते की जो तमाम अर्थव्यवस्था, अर्थशास्त्र से जुड़ी जो खबरें हैं, उन खबरों पर हम विस्तार से चर्चा करते हैं। न केवल उन खबरों के करंट एस्पेक्ट को जानते हैं, बल्कि इसके साथ साथ उन खबरों के स्टैटिक पोर्शन पर भी बात करते हैं। तो इससे एक ओवरऑल इंटीग्रेटेड तरीके से किसी सब्जेक्ट को पढ़ने में मदद मिलती है। इसी को ध्यान में रखते हुए इस प्रोग्राम की शुरुआत की गई है। तो ये जो आज की हमारी वीडियो है, ये इस प्रोग्राम की तीसरी वीडियो है। तो अगर आपने प्रोग्राम की पहली और दूसरी वीडियो नहीं देखी है तो चैनल पर प्लेलिस्ट में जाकर के आप पहली और दूसरी वीडियो को देख सकते हैं। और अब शुरुआत करते हैं हमारी तीसरी वीडियो की। तो सबसे पहले एक बार हम देख लेते हैं कि वीडियो में हम कौन-कौन से इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पर चर्चा करने वाले हैं, कौन-कौन सी खबरों पर बात करेंगे। तो सबसे पहले आरबीआई की एक, आरबीआई की ओर से एक रिपोर्ट आई है, जिस रिपोर्ट में वित्तीय समावेशन को लेकर के बात की गई है और वहाँ पर महिलाओं की क्या सिचुएशन है, फाइनेंशियल इंक्लूजन में महिलाओं का क्या लेवल है, उसको लेकर के यहाँ पर बात हुई है। तो इस खबर पे भी बात करेंगे और इसके साथ साथ भारत सरकार की ओर से महिला सशक्तिकरण को बढ़ावा देने के लिए, विमेन एम्पावरमेंट के लिए और भारतीय जो पूरा फाइनेंशियल सिस्टम है उसमें महिलाओं को शामिल करने के लिए क्या प्रयास किए गए हैं, उन प्रयासों पर बात करेंगे। इसके अलावा प्रोडक्शन लिंक्ड स्कीम भी चर्चा में आई है, पीएलआई स्कीम है, पहले भी चर्चा में आई है, पहले भी हमने बात की है, एक बार फिर से इस पर बात करेंगे। इसके अलावा 16 लाख नौकरियां, नौकरियों को लेकर के एक रिपोर्ट सामने आई है, इस रिपोर्ट को भी समझेंगे, रिपोर्ट क्या बताती है, रिपोर्ट किस विषय को लेकर के बात करती है। ये रिपोर्ट आपका मिनिस्ट्री ऑफ स्टैटिस्टिक्स की ओर से हमें यहाँ पर देखने को मिली है। तो रिपोर्ट में किन बिंदुओं पर बात हुई है उसको भी समझेंगे। इसके अलावा एनबीएफसीज को लेकर के एक खबर हमारे सामने आई है। आरबीआई के एक ऑफिशियल हैं जिन्होंने भारत में एनबीएफसीज की सिचुएशन को लेकर के चिंता जाहिर की है। तो एनबीएफसीज को लेकर के क्या बात कही गई है, एनबीएफसीज होती क्या हैं, और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट जो यहाँ पर निकल करके आता है वो ये है कि आपका कमर्शियल बैंक प्लस एनबीएफसीज, इनमें डिफरेंस क्या होता है, तो इसके डिफरेंस को भी यहाँ पर हम समझने की कोशिश करेंगे। इसके अलावा आयरन ओर एक्सपोर्ट को लेकर के एक खबर निकल करके आई है, खबर से कुछ इंपॉर्टेंट बिंदु आपको मिलेंगे, वो बिंदु आपको याद रखने हैं। तो इन तमाम, इन पांच खबरों पर आज जो है ओवरऑल इस हफ्ते की जो ज़रूरी खबरें हैं economics के लिहाज से, उन पर हम चर्चा करने वाले हैं। चलिए इसी नोट के साथ वीडियो की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले देखी जाए हमारी पहली खबर, फाइनेंशियल इंक्लूजन एंड विमेन। तो इस खबर में अगर आप देखें तो आरबीआई की एक रिपोर्ट आई है, यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की एक रिपोर्ट आई है, जिस रिपोर्ट में बेसिकली ये बताया गया है कि महिलाओं की जो भागीदारी है हमारे श्रम बल में, वो भागीदारी बहुत ज़्यादा कम है और इस भागीदारी के कम होने की वजह से फाइनेंशियल इंक्लूजन और व्यापक आर्थिक विकास में हमारे बाधा उत्पन्न हो रही है, क्योंकि महिलाएं जो हैं वो लेबर फोर्स में बहुत ज़्यादा पार्टिसिपेट नहीं कर रही हैं, जिसकी वजह से फाइनेंशियल इंक्लूजन नहीं हो पा रहा है, महिलाएं जो है हमारे फाइनेंशियल सिस्टम में शामिल नहीं हो पा रही हैं और ये ओवरऑल हमारी इकॉनमी की जो ग्रोथ है उस ग्रोथ को भी प्रभावित कर रहा है। आरबीआई की रिपोर्ट ये बताती है कि भारत सरकार की ओर से, भारत में बैंकों की ओर से जो एमएसएमईज को ऋण दिए गए, यानी कि जो आपके लघु मध्यम और जो लघु मध्यम उद्यम थे उनको जो ऋण दिए गए बैंकों की ओर से, उसमें से केवल सात परसेंट ऋण जो थे वो आपके केवल विमेन लेड बिजनेसेस को दिए गए। केवल सात परसेंट ऋण जो है वो आपके विमेन महिला नेतृत्व वाले व्यवसायों को दिए गए थे। तो ये भी एक चिंता का विषय है। आप सोच करके देखिए कि भारत में एमएसएमईज जो बिजनेसेस हैं उनको जितना भी लोन मिल रहा है उसमें से केवल सात परसेंट लोन महिला एमएसईज जो महिला के महिलाओं के लीडरशिप में जो एमएसएमईज हैं उनको दिया जा रहा है। तो ये एक चिंता का विषय यहाँ पर आरबीआई की ओर से जाहिर किया गया है। क्या क्या बाधाएं हैं आरबीआई फाइनेंशियल इंक्लूजन में, महिलाओं के सामने क्या क्या चैलेंजेस आते हैं उनको लेकर के भी बात करता है। एक बड़ा चैलेंज है आर्थिक भागीदारी का, इकोनॉमिक पार्टिसिपेशन का। तो भारतीय इकॉनमी में अगर आप देखेंगे तो महिलाओं की जो हिस्सेदारी है वो कंपेरेटिवली आपको बहुत कम नज़र आएगी। यानी कि जब आप पुरुषों की तुलना करेंगे, अगर आप तुलना करते हैं कि बेसिकली जब भारत आज़ाद हुआ था तब महिलाएं महिलाओं की हिस्सेदारी कितनी थी भारतीय इकॉनमी में और अब कितनी है, तो आपको नज़र आएगा कि वो हिस्सेदारी बढ़ी है। लेकिन अगर आप महिलाओं की हिस्सेदारी की तुलना जो है भारतीय पुरुषों से करेंगे तो आपको समझ में आएगा कि महिलाओं की हिस्सेदारी भारतीय पुरुषों की तुलना में कितनी कम है। तो एक तो इकोनॉमिक पार्टिसिपेशन इंपॉर्टेंट फैक्टर के तौर पर सामने आता है। दूसरा फैक्टर है आपका भागीदारी असमानता, यानी कि पार्टिसिपेशन इनइक्वालिटी। इसका क्या मतलब हुआ? तो एक रिपोर्ट है, रिपोर्ट 2012 की है। ये रिपोर्ट ये बताती है कि भारत में, भारत का जो श्रम बल है उसमें महिलाओं की हिस्सेदारी बत्तीस दशमलव आठ प्रतिशत के आसपास है, जबकि पुरुषों की हिस्सेदारी सतहत्तर प्रतिशत से भी ज़्यादा है। इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि बेसिकली अगर भारत में सौ लोग काम करते हैं, सौ लोग जो है भारतीय इकॉनमी में काम कर रहे हैं, तो उसमें से बत्तीस महिलाएं हैं और सतहत्तर आपके पुरुष हैं। तो आप सोच करके देखिए कि भारत में महिलाओं की जो हिस्सेदारी है वो पचास प्रतिशत के आसपास है, जबकि श्रम बल में उनकी हिस्सेदारी कितनी है? मात्र बत्तीस प्रतिशत। और पुरुषों की हिस्सेदारी, पुरुषों की जो पॉपुलेशन में हिस्सेदारी है वो सतर, वो आपका वो भी पचास प्रतिशत के आसपास है, लेकिन आपका जो लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन है उसमें पुरुषों की हिस्सेदारी सतहत्तर परसेंट है। तो यहाँ पर आप देखेंगे आपको एक असमानता नज़र आएगी, एक इनइक्वालिटी नज़र यहाँ पर आपको आएगी। उसी इनइक्वालिटी पर आरबीआई ने बात की है। इसके अलावा क्रेडिट असमानता को लेकर के भी यहाँ पर बात की गई थी, जिस रिपोर्ट पर, जिस बिंदु पर हमने पहले बात की।
ये होता क्या है कि भारतीय इकोनॉमिक सिस्टम में आ, महिलाओं की तुलना में पुरुषों को ज़्यादा लोन मिल जाता है। जैसा कि हमने देखा कि बैंकों की ओर से जितना भी लोन दिया गया एमएसएमई सेक्टर को, उसमें से केवल सात परसेंट लोन किसको मिला? सात परसेंट लोन मिला केवल महिलाओं को। और शेष लोन किसको गया? शेष लोन ऐसे व्यवसायों को गया, ऐसे एमएसएमईज को गया जिनका नेतृत्व पुरुष कर रहे थे। तो ये एक इंपॉर्टेंट जो है डिस्टिंक्शन आपको देखने को मिलेगा कि भारतीय इंडस्ट्री में पुरुषों को कितना ज़्यादा लोन मिल रहा है और महिलाओं को कम लोन मिल रहा है। और यही एक वजह है कि भारतीय इकॉनमी में जो महिलाएं हैं वो इतना ज़्यादा अपना योगदान नहीं दे पा रही हैं। तो ये कुछ हमने उन बिंदुओं पर बात की जो कि आरबीआई ने अपने रिपोर्ट में बताए हैं। अब एक बार भारत सरकार की ओर से विमेन एम्पावरमेंट के लिए क्या-क्या प्रयास किए गए हैं उन पर बात कर लेते हैं। ये पॉइंट आपका मेंस के लिहाज से भी इंपॉर्टेंट है, प्रीलिम से भी यहाँ पर थोड़े बहुत सवाल बन सकते हैं। तो मेंस के लिहाज से खासतौर पर आपके लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर विमेन एम्पावरमेंट पर कोई भी सवाल आता है तो वहाँ पर आप इसको लिख सकते हैं। सबसे पहले आपको याद होगा 2023 में सरकार एक कानून लेकर के आई थी। कानून का नाम था नारी शक्ति वंदन अधिनियम। इस कानून के माध्यम से भारत की जो लोकसभा थी वहाँ पर महिलाओं को 33%, भारत की जो लेजिस्लेचर, लेजिस्लेचर है वहाँ पर महिलाओं को 33% आरक्षण देने की बात यहाँ पर की गई थी। इसके अलावा सरकार ने बताया था, जब सरकार की ओर से 2019-21 के लिए एनएफएचएस यानी कि नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे 5 जारी किया गया था, जिसमें यह बताया गया था कि भारत में पहली बार जो राष्ट्रीय लिंग अनुपात है यानी कि नेशनल सेक्स रेशो है वो आपका 1020 के आसपास पहुंच गया, यानी कि उसमें पहली बार हमें सुधार देखने को मिला था। अब इसका मतलब ये है कि भारत में 1000 पुरुषों पर अब 1020 महिलाएं मौजूद थीं। ये डेटा आपका नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे बताता था। पहले क्या होता था? पहले सिचुएशन अलग हुआ करती थी। पहले भारत में 1000 पुरुषों पर महिलाओं की जो संख्या थी वो कम हुआ करती थी। तो अब महिलाओं की संख्या में आपको जो है बढ़ोतरी देखने को मिली और ये भारतीय इकॉनमी में विमेन एम्पावरमेंट के लिए, महिलाओं के अधिकारों के लिए एक इंपॉर्टेंट स्टेप के तौर पर, इंपॉर्टेंट माइलस्टोन के तौर पर देखा जा सकता है। इसके अलावा बेसिकली वैतनिक मातृत्व अवकाश यानी कि जो मैटरनिटी लीव थी उसको बढ़ा करके सरकार की ओर से 26 हफ्ते का कर दिया गया है। प्रधानमंत्री सुरक्षा मातृत्व अभियान की अगर आप बात करें तो इसके तहत तकरीबन 4.7 करोड़ से अधिक गर्भवती महिलाओं की जो है जांच की गई है। इसके अलावा सरकार की ओर से 3.2 करोड़ सुकन्या समृद्धि योजना के तहत खाते खोले गए हैं। और इस योजना के तहत क्या होता है, ये जो योजना है सुकन्या समृद्धि योजना, इस योजना के तहत सालाना जो है दस हज़ार रुपये जमा किए जाते हैं। एक, एक, एक जो बच्ची है उसका अकाउंट खोला जाता है और उस अकाउंट में सरकार इतने पैसे जमा करती है और फिर मैच्योरिटी पीरियड में जो है ये पैसे आपको प्राप्त होते हैं। तकरीबन four point eight, four point four eight lakh रुपए के आसपास जो है आपको इस योजना के तहत प्राप्त होते हैं। इसके अलावा सरकार की ओर से तकरीबन 10 करोड़ जो है एलपीजी सिलेंडर बांटे गए हैं।
तकरीबन 10 करोड़ एलपीजी सिलेंडर बांटे गए हैं, जिसके माध्यम से महिलाओं को जो डोमेस्टिक पोल्यूशन का सामना करना पड़ता था, जो घरों में पोल्यूशन हो जाता था, वो उसमें सुधार आपको देखने को मिला है। इसके अलावा प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के तहत बहत्तर प्रतिशत महिलाओं को स्वामित्व प्राप्त हुआ है। यानी कि सरकार ने प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत, प्रधानमंत्री आवास ग्रामीण योजना के तहत जितने भी घर बनाए उसमें से बहत्तर प्रतिशत जो घर रहे वो आपके किसके नाम पर थे, महिलाओं के नाम पर थे। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट स्टेप यहाँ पर आपको देखने को मिला। इसके अलावा तीन तलाक उन्मूलन को लेकर के सरकार कानून, सरकार कानून लेकर के आई, इससे भी महिलाओं को सशक्त बनाया गया। प्रधानमंत्री मुद्रा योजना को भी लागू किया गया, जिस योजना के तहत जो हमारे महिला उद्यमी थे उनको 69 परसेंट लोन दिए गए। तो आ, सरकार का डेटा ये कहता है कि सरकार जो प्रधानमंत्री मुद्रा योजना लेकर के आई थी बिजनेसेस के लिए, उनको लोन देने के लिए, उसमें से सरकार का डेटा ये कहता है कि तकरीबन 69 परसेंट जो लोन दिए गए वो किसको दिए गए, वो महिलाओं को दिए गए। इसके अलावा सरकार जो स्टैंड अप इंडिया स्कीम लेकर के आई थी, इस स्कीम के तहत तकरीबन 84 परसेंट जो लाभार्थी थे वो महिलाएं थीं। तो ये कुछ तमाम प्रयास जो हैं वो सरकार की ओर से किए गए हैं ताकि भारत में महिलाओं को और सशक्त किया जा सके और फाइनेंशियल सिस्टम में उनका इंक्लूजन किया जा सके। तो ये हमने ओवरऑल सरकार के प्रयासों के बारे में बात की। अब बढ़ते हैं आगे, अगली खबर को देखा जाए तो हमारी जो अगली खबर है वो आपका प्रोडक्शन लिंक्ड स्कीम से जुड़ी हुई है। खबर दरअसल चर्चा में इस वजह से आई है क्योंकि सरकार की ओर से वाइट गुड्स उत्पादों के लिए बेसिकली आपका पीएलआई स्कीम को थोड़ा सा बढ़ा दिया गया है। कितना बढ़ाया गया है? तो पीएलआई स्कीम को वाइट गुड्स के लिए तीन महीने की अवधि के लिए बढ़ाया गया है। तो इसी वजह से ये खबर जो है पूरी आपकी चर्चा में आपको देखने को मिली थी। वाइट गुड्स की आप बात करें तो इसमें आप जो है इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स को शामिल कर सकते हैं, जैसे कि आपका फ्रिज हो गया, टी वॉशिंग मशीन हो गया, इन तमाम चीज़ों को आप वाइट गुड्स कैटेगरी में शामिल कर सकते हैं। इसके अलावा पीएलआई की बात करें, अब इसके स्टैटिक पोर्शन को थोड़ा सा समझा जाए तो इसका स्टैटिक पोर्शन है पीएलआई स्कीम। पीएलआई स्कीम को अगर आप देखें तो इस योजना की जो कल्पना की गई थी वो बेसिकली घरेलू विनिर्माण क्षमता को बढ़ाने के लिए की गई थी। इसका उद्देश्य क्या है? सबसे पहले घरेलू विनिर्माण क्षमता को बढ़ाना, हमारी मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी को बढ़ाना, आयात प्रतिस्थापन को बढ़ावा देना। अब आप सोचेंगे आयात प्रतिस्थापन क्या होता है। आयात प्रतिस्थापन पर भी अगर आप बात कर लें, आयात प्रतिस्थापन का मतलब है कि जो चीज़ अभी तक हम आयात कर रहे हैं, अभी तक हम दूसरे देशों से मंगा रहे हैं, उस चीज़ को भारत में बनाना। अब उदाहरण के लिए सोचिए कि कोई किताब है, या आप आप सोच करके देखिए कि कोई कोई जो है कोई चेयर है, उस चेयर को अभी तक हम अमेरिका से मंगाते थे, लेकिन अब सरकार को लगता है, या साइकिल का उदाहरण ले लीजिए, साइकिल है, अभी तक हम किसी और दूसरे देश से मंगाते थे, अब सरकार को लगता है कि इसका उत्पादन हमारे देश में ही होना चाहिए। तो सरकार क्या करेगी, जो कंपनियां हैं उनको प्रोत्साहन देगी, उनको इंसेंटिवाइज करेगी और उनको कहेगी कि आप इस साइकिल का उत्पादन भारत में ही करिए, तो इससे भारत को दूसरे देशों से मंगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसको कहा जाता है आयात प्रतिस्थापन, यानी कि एक्सपोर्ट सब्स्टिट्यूशन। इसके अलावा रोजगार सृजन को लेकर के भी यहाँ पर टारगेट डिसाइड किया गया था। इन्हीं तमाम टारगेट्स को प्राप्त करने के लिए सरकार ने मार्च 2020 में पीएलआई यानी कि प्रोडक्शन लिंक्ड स्कीम की शुरुआत की थी, जिसमें प्रारंभ में आपका तीन सेक्टर्स को टारगेट किया गया था। कौन-कौन से सेक्टर? सबसे पहले मोबाइल और इससे जुड़े जो घटक होते हैं उनको बनाने वाले सेक्टर जो थे, तो आपका फ़ोन और phone and associated component sector, एक तो इसको कवर किया गया था। जो आपका इलेक्ट्रिकल घटक निर्माण सेक्टर होते हैं यानी कि विद्युत घटक निर्माण सेक्टर है उसको शामिल किया गया था, और चिकित्सा उपकरण बनाने वाले जो सेक्टर हैं इसको शामिल किया गया। तो कौन-कौन से शामिल थे? सबसे पहले आपका फ़ोन निर्माण सेक्टर, इसके अलावा विद्युत घटक निर्माण सेक्टर और चिकित्सा उपकरण निर्माण सेक्टर। इसके अलावा बाद में चौदह अन्य सेक्टर्स को इसमें शामिल कर लिया गया। पीएलआई योजना की अगर आप बात करें काम कैसे करती है, तो इसमें आपका जो घरेलू और विदेशी कंपनियां हैं, तो एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको यहाँ से और मिलता है कि पीएलआई स्कीम में घरेलू और विदेशी दोनों कंपनियों को फ़ायदा मिलता है। ऐसा नहीं है कि केवल आपका घरेलू कंपनियों को ही फ़ायदा मिल रहा है, अगर कोई विदेशी कंपनी है वो भी भारत में आकर के अगर मैन्युफैक्चरिंग करती है, भारत में काम करती है, तो भारत सरकार उसको भी फ़ायदा देती है। तो ये आपका घरेलू और विदेशी कंपनियों को विनिर्माण के लिए पाँच साल तक उनके राजस्व के प्रतिशत के आधार पर सरकार उनको थोड़ा सा प्रोत्साहन प्रदान करती है। यानी कि वो कंपनियां भारत में रह करके जितनी मैन्युफैक्चरिंग करेंगी उस मैन्युफैक्चरिंग के कुछ हिस्सा जो है, उस मैन्युफैक्चर उस पूरी पूरी जो कंपनी है उस कंपनी का जो राजस्व होगा उस राजस्व के कुछ हिस्से का, का जो इंसेंटिवाइज है, का जो इंसेंटिव है वो उन कंपनियों को सरकार की ओर से दिया जाता है। तो इसीलिए ये पूरी जो योजना है अपने आप में इम्पॉर्टेंट हो जाती है। चलिए बढ़ा जाए आगे और बातचीत की जाए हमारी अगली खबर पे। हमारी जो अगली खबर है वो आपका सोलह लाख नौकरियों को लेकर के है और ये जो रिपोर्ट है ये आपका सांख्यिकी और कार्यक्रम क्रियान्वयन मंत्रालय की ओर से जारी की गई है। रिपोर्ट आपका बेसिकली अनइनकॉर्पोरेटेड सेक्टर को लेकर के है। तो रिपोर्ट कहती है कि भारत में पिछले कुछ सालों में अनइनकॉर्पोरेटेड सेक्टर में जो नौकरियां हैं वो नौकरियां थोड़ी सी कम हुई हैं। कितनी कम हुई हैं रिपोर्ट की अगर आप माने तो रिपोर्ट ये बताती है कि दो हज़ार पंद्रह सोलह से दो हज़ार तेईस चौबीस के बीच, सॉरी दो हज़ार बाईस तेईस के बीच में जो अनौपचारिक क्षेत्र की नौकरियां थीं, अब अनौपचारिक क्षेत्र को आप अनिगमित क्षेत्र यानी कि अनइनकॉर्पोरेटेड सेक्टर भी कह सकते हैं, अनइनकॉर्पोरेटेड सेक्टर भी आप इसको कह सकते हैं। तो ये अनौपचारिक क्षेत्र है या फिर अनइनकॉर्पोरेटेड सेक्टर है, अनिगमित अनिगमित क्षेत्र है, इस क्षेत्र की नौकरियों में आपको सोलह दशमलव चार पाँच लाख की गिरावट जो है नज़र आई है और ये गिरावट तकरीबन एक पॉइंट पाँच प्रतिशत के आसपास है। तो एक पॉइंट पाँच प्रतिशत नौकरियां जो हैं वो अनऑर्गेनाइज सेक्टर में, अनइनकॉर्पोरेटेड सेक्टर में कम हो गई हैं। अगर आप बात करें दो हज़ार तेईस की, बाईस तेईस की, तो दो हज़ार बाईस तेईस में जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर या अनइनकॉर्पोरेटेड सेक्टर की नौकरियां हैं उनकी संख्या तकरीबन आपका दस दशमलव नौ छः लाख करोड़ के आसपास हैं।
इसके अलावा अध्ययन में तीन इंपॉर्टेंट फैक्टर्स की बात की गई है, जिन फैक्टर्स की वजह से हो सकता है कि ये सिचुएशन हमें देखने को मिली हो। क्या क्या फैक्टर्स हैं? इसमें पहला फैक्टर है आपका डीमोनेटाइजेशन। जब सरकार की ओर से नवंबर 2016 में विमुद्रीकरण यानी कि डीमोनेटाइजेशन को लागू किया गया था और 500 और हज़ार के नोट को अचानक से तत्काल प्रभाव से लीगल इलीगल जो है लीगल टेंडर उनका समाप्त कर दिया गया था, उनकी उनकी लीगैलिटी को समाप्त कर दिया गया था। ये भी एक इंपॉर्टेंट फैक्टर्स हो सकता है जैसा कि रिपोर्ट बताती है। इसके अलावा जुलाई 2017 में सरकार गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स की शुरुआत करती है, ये भी एक इंपॉर्टेंट फैक्टर हो सकता है। और इसके साथ साथ 2020 में जो कोविड नाइन्टीन महामारी आई थी उसने भी एक इंपॉर्टेंट रोल यहाँ पर प्ले किया। तो तीन फैक्टर्स की यहाँ पर बेसिकली बात की गई है जो फैक्टर इन नौकरियों की कमी के लिए जिम्मेदार हो सकते हैं। कौन कौन से तीन फैक्टर हैं? पहला डीमोनेटाइजेशन, दूसरा आपका GST goods and services tax, और तीसरा है आपका कोविड नाइन्टीन महामारी यानी कि कोविड पेंडेमिक। इसके अलावा बेसिकली आपका आ, ये कह सकते हैं कि निर्णयों की वजह से असंगठित उद्यमों की वृद्धि और इन उद्यमों में रोजगार पर भारी प्रभाव आपको देखने को मिला। इसके अलावा रिपोर्ट ये भी बताती है कि जो आपके अनिगमित उद्यम हैं, तो रिपोर्ट ये कहती है कि आपके जो अनिमिग अनिगमित उद्यम हैं, अनइनकॉर्पोरेटेड जो एंटरप्राइजेस हैं, उनकी संख्या, उन, उनमें जो काम करने वाले लोगों की संख्या है वो संख्या तो कम हुई है, लेकिन अनइनकॉर्पोरेटेड एंटरप्राइजेस की संख्या आपको बढ़ती हुई नजर आएगी। कितनी बढ़ी है? तो रिपोर्ट ये कहती है कि 2015-16 में जो अनइनकॉर्पोरेटेड सेक्टर्स की संख्या थी, एंटरप्राइजेस की संख्या, वो आपका 6.33 करोड़ के आसपास थी और अब ये थोड़ा सा बढ़ गई है, 16.56 लाख इसमें बढ़ोतरी हुई है और अब ये तकरीबन आपका 6.50 करोड़ के आसपास पहुंच गई है। लेकिन यहाँ से इंपॉर्टेंट आप क्या निकालेंगे? यही बात निकालेंगे कि आपका इनकॉर्पोरेटेड अनइनकॉर्पोरेटेड सेक्टर जो है उनके उद्यमों की संख्या तो बढ़ी है, लेकिन वहाँ पर काम करने वाले लोगों की जो संख्या है, जो आपका वर्कर्स की संख्या है, उन वर्कर्स की संख्या कम हुई है। तो ये एक यहाँ पर आपको कॉन्ट्रडिक्शन जैसा कुछ देखने को मिल जाएगा। अब रिपोर्ट ये भी बताती है कि कौन से राज्य में क्या सिचुएशन है, उस पर भी एक बार हम नज़र डाल लें तो हम 2022-23 की अगर आप बात करें तो सबसे ज़्यादा अनइनकॉर्पोरेटेड वर्कर्स की जो संख्या है या और अनइनकॉर्पोरेटेड एंटरप्राइजेस की, उद्यमों की जो संख्या है वो आपको उत्तर प्रदेश में मिलेगी। यहाँ पर आप देखेंगे तो उत्तर प्रदेश आपको पहले नंबर पर मिलेगा। ये आपका नंबर ऑफ एंटिटीज़ के मामले में भी पहले नंबर पर है और नंबर ऑफ वर्कर्स के मामले में भी पहले नंबर पर आपको मिल जाएगा। यहाँ पर नंबर ऑफ एंटिटीज़ तकरीबन 89.94 लाख के आसपास है और नंबर ऑफ वर्कर्स तकरीबन 1.5 करोड़ के आसपास है। इसके बाद आपको वेस्ट बंगाल मिलेगा, फिर महाराष्ट्र है, फिर तमिलनाडु है, बिहार है और फिर यहाँ पर ऑल इंडिया लेवल की बात जो है आपको देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पर भी आप देखेंगे, जैसे ऑल इंडिया लेवल को अगर आप देखें तो नंबर ऑफ एंटिटीज़ की अगर आप बात करें तो ये आपका पिछले दो हज़ार पंद्रह सोलह की तुलना में बढ़ी हैं। तो कंपनियों की संख्या तो बढ़ी है, जैसा कि हमने पहले देखा अनइनकॉर्पोरेटेड सेक्टर में कंपनियों की संख्या तो बढ़ी है, या फिर आप कंपनी आप इसको नहीं कह सकते हैं क्योंकि रजिस्टर नहीं होती हैं, आप कह सकते हैं कि उद्यमों की संख्या तो बढ़ी है, लेकिन उन उद्यमों में काम करने वाले जो लोग हैं उनकी संख्या कम हो गई है। तो ये देखिए, पहले आपका ग्यारह दशमलव एक थ्री करोड़ के आसपास हुआ करता था और अब ये कम होकर के दस दशमलव नौ छः करोड़ के आसपास आ गया है। तो काम करने वाले लोगों की संख्या तो यहाँ पर बेसिकली आपको कम होती हुई नज़र आई है। चलिए अब बढ़ा जाए आगे, बातचीत की जाए अपनी अगली खबर पे। तो हमारी जो अगली खबर है वो बेसिकली आपका भारतीय रिजर्व बैंक के डिप्टी गवर्नर के एक बयान से जुड़ी हुई है। उन्होंने भारत में एन बी एफ सीज यानी कि नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनीज को लेकर के थोड़ी सी चिंता जाहिर की है। चिंता जाहिर करते हुए उन्होंने भारतीय ऑडिटिंग कम्युनिटी से कहा है कि ऑडिटिंग कम्युनिटी को सुनिश्चित करना होगा कि एन बी एफ सीज जो भी डेटा प्रोवाइड करती हैं वो डेटा सही है और उस डेटा के आधार पर किसी भी तरह की गड़बड़ नहीं की जा रही, उस डेटा की गुणवत्ता पूरी तरह से सही है। एक बार एन बी एफ सीज़ के बारे में बात कर लेते हैं कि एन बी एफ सीज़ क्या होती हैं। तो N B F Cs basically company अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन के तहत पंजीकृत जो है कंपनियां होती हैं। तो ये जो कंपनियां होती हैं, ये कंपनियां बेसिकली आपका बैंक जैसी फाइनेंशियल सर्विसेज तो प्रोवाइड करती हैं, लेकिन इन कंपनियों के पास जो है बैंकिंग लाइसेंस नहीं होता है और इनको ये बेसिकली बहुत ज़्यादा रेगुलेट भी नहीं की जाती हैं। तो बेसिकली ये बैंकों का काम तो करती हैं पर, पर बैंकों जैसा लाइसेंस इनके पास नहीं होता। यही डिफरेंस आपको एन बी एफ सीज़ और कमर्शियल बैंक में मिलता है। बाकी कुछ टेक्निकल डिफरेंस भी है, उस पर हम आगे बात करेंगे। इसके अलावा ये जो एन बी एफ सीज़ हैं ये प्राय जो, जो है जनता से आपका डिमांड डिपॉजिट स्वीकार करती हैं, यानी कि आप एन बी एफ सीज़ में जाकर के डिमांड डिपॉजिट स्वीकार नहीं करती हैं, यानी कि आप एन बी एफ सीज़ में जाकर के डायरेक्ट ऐसे जैसे बैंकों में आप पैसा जमा करते हैं वैसे पैसा जमा नहीं कर सकते हैं डिमांड डिपॉजिट के तौर पर। हालांकि टाइम डिपॉजिट को एक्सेप्ट करती हैं, यानी कि आप यहाँ पर सावधिक जमा कर सकते हैं, जैसे कि आप बैंकों में एफ डी करते हैं, आर डी करते हैं, वो क्या होता है, सावधिक जमा होती है, टाइम डिपॉजिट होता है, एक निश्चित समय के लिए होता है, बारह महीने हो गया, सोलह महीने हो गया, अट्ठारह महीने हो गया, चौबीस महीने हो गया। तो टाइम डिपॉजिट जो है एक निश्चित समय के लिए होता है, वो आप बैंकों में भी कर सकते हैं, वो आप एन बी एफ सीज़ में भी कर सकते हैं। लेकिन जो डिमांड डिपॉजिट होता है, अब डिमांड डिपॉजिट में डिफरेंस क्या है? डिफरेंस ये है कि टाइम डिपॉजिट से पैसे निकालने के लिए आपको एक निश्चित अवधि में वेट करना होता है, आपको बैंक को सूचित करना होता है। लेकिन जो टाइम जो डिमांड डिपॉजिट होता है उसमें पैसे निकालने के लिए आपको वेट नहीं करना। ऐसा नहीं होता है कि आप बैंक में पैसे कर पैसे जो है आपने जमा कर रखे हैं तो आपको उस पैसे को निकालने के लिए वेट करना पड़ेगा। आप तुरंत जा कर के उस पैसे को निकाल सकते हैं और बैंक को आपको सूचित करने की ज़रूरत नहीं होती है। तो डिमांड डिपॉजिट आप केवल कमर्शियल बैंक में कर सकते हैं, जबकि आपका जो टाइम डिपॉजिट है वो आप कमर्शियल बैंक में भी कर सकते हैं और एन बी एफ सी में भी कर सकते हैं। इसके अलावा इसमें जो आपका टाइम डिपॉजिट होता है, जो आपकी सावधिक जमा है, उसकी जो अवधि होती है वो कम से कम बारह महीने तक की हो सकती है और कम से कम बारह महीने तक होनी चाहिए और अधिकतम वो साठ महीने तक हो सकती है। तो ये चीज़ भी आपको याद रखनी है कि आ, कम से कम बारह महीने और अधिकतम साठ महीने तक ये हो सकती है।
इसके अलावा एनबीएफसीज जो हैं वो आपका आरबीआई द्वारा निर्धारित अधिकतम ब्याज से ज़्यादा ब्याज नहीं दे सकते हैं। जैसे कि आपके बैंक जो होते हैं वो बैंक अपनी ब्याज दर निर्धारित करने के लिए स्वतंत्र होते हैं, लेकिन एनबीएफसीज क्या हैं, अगर आप एनबीएफसी में पैसा जमा करते हैं तो एनबीएफसी आपको केवल उतना ही ब्याज दे सकते हैं जितना ब्याज आरबीआई ने तय किया है। वर्तमान समय में देखें तो ये जो ब्याज की दर है ये हर साल आरबीआई तय करता है, हर बार आरबीआई जो है समय समय पर इसको निर्धारित करता रहता है। वर्तमान समय में ये आपका 12.5% के आसपास है। तो 12.5% से ज़्यादा ब्याज कोई भी एनबीएफसी आपको नहीं दे सकता है आपके टाइम डिपॉजिट पर। तो ये बेसिकली यहाँ पर आरबीआई द्वारा तय किया जाता है। इसके अलावा इनके रेगुलेशन की बात करें, नियमन की बात करें तो एनबीएफसी के कार्यों का प्रबंधन जो है वो कॉरपोरेट मामलों के मंत्रालय और आरबीआई दोनों मिल करके करते हैं। आरबीआई के पास इनको इनको लाइसेंस जारी करने की शक्ति होती है, इनके संचालन को रेगुलेट करने की शक्ति होती है, ये सुनिश्चित करने की शक्ति होती है कि एनबीएफसीज जो हैं सभी मापदंडों को फॉलो कर रहे हैं। तो ये काम जो है तमाम काम आपके आरबीआई द्वारा किए जाते हैं। इसके अलावा अब एक बार हम जो है यहाँ पर ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको आपको याद रखना है कि आपके जो एनबीएफसी हैं और जो आपके बैंक हैं, जो कमर्शियल बैंक हैं, उनमें डिफरेंस क्या होता है। तो कुछ टेक्निकल डिफरेंस है वो यहाँ पर हम समझेंगे। सबसे पहले डिफरेंस वही है कि आपका जो एनबीएफसीज होती हैं उनके पास बैंकिंग लाइसेंस नहीं होता है, जो बैंक होते हैं उनके पास बैंकिंग लाइसेंस मौजूद होता है। इसके अलावा जो एनबीएफसीज हैं वो आपका कंपनी एक्ट 2013 या फिर कंपनी एक्ट 1956 के तहत रजिस्टर होते हैं, लेकिन जो आपके बैंक होते हैं वो कंपनी की तरह रजिस्टर नहीं होते हैं। बैंक रजिस्टर होते हैं आपका बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949 के तहत, यानी कि बैंकिंग नियमन अधिनियम उन्नीस सौ उनचास के तहत। इसके अलावा जो आपका डिमांड डिपॉजिट है, हमने पहले ही देखा एनबीएफसीज डिमांड डिपॉजिट एक्सेप्ट नहीं कर सकते हैं, बैंक डिमांड डिपॉजिट और टाइम डिपॉजिट दोनों एक्सेप्ट कर सकते हैं। और फॉरेन इन्वेस्टमेंट की अगर आप बात करें तो एनबीएफसीज में 100% फॉरेन इन्वेस्टमेंट अलाउ किया गया है, यानी कि यहाँ पर फॉरेन इन्वेस्टमेंट पर कोई भी लिमिट सरकार ने नहीं लगाई है। लेकिन जब आप बैंकों की बात करते हैं तो बैंकों के मामले में सरकार ने फॉरेन इन्वेस्टमेंट पर लिमिट लगा रखी है, 74% के आसपास है। तो 74% से ज़्यादा इन्वेस्टमेंट कोई भी फॉरेन जो एंटिटी है वो भारतीय बैंकों में नहीं कर सकती है, लेकिन एनबीएफसीज में 100% इन्वेस्टमेंट किया जा सकता है। इसके अलावा पार्ट ऑफ सेटलमेंट सिस्टम की अगर आप बात करें तो एनबीएफसी सेटलमेंट सिस्टम का हिस्सा नहीं होते हैं, लेकिन बैंक आपके सेटलमेंट सिस्टम का इंटीग्रल पार्ट होते हैं। सेटलमेंट सिस्टम का क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि आप अगर आपने अपने एनबीएफसी में पैसा जमा किया है तो वहाँ से आप अपना पैसा किसी दूसरे बैंक में ट्रांसफ़र नहीं कर सकते हैं, किसी दूसरे एनबीएफसी में ट्रांसफ़र नहीं कर सकते हैं। लेकिन अगर आपने किसी बैंक में पैसा जमा किया है तो उस पैसे को आप जो है दूसरे बैंक में ट्रांसफ़र कर सकते हैं, जैसा कि हम यूजुअली करते भी हैं, लेकिन एनबीएफसीज के मामले में ऐसा नहीं हो सकता है। इसके अलावा मेंटेनेंस की अगर आप बात करें, रिजर्व रेशो को मेंटेन करने की बात करें तो एनबीएफसी को कोई भी रिजर्व रेशो मेंटेन करने की ज़रूरत नहीं रहती है, कैश रिजर्व रेशो।
बैंक के लिए ये मैंडेटरी होता है। डिपॉजिट इंश्योरेंस फैसिलिटी की बात करें, इस पर हमने पहली खबर में भी बात की थी कि बैंकों में आप जो भी पैसा जमा करते हैं उसका डिपॉजिट, उसका इंश्योरेंस होता है। तो एनबीएफसी में आप जो पैसा जमा करते हैं उसका इंश्योरेंस नहीं होता है। खासतौर पर आपको याद रखना है कि एनबीएफसी में जो पैसा जमा होता है उसका इंश्योरेंस नहीं होता है और बैंकों में जो पैसा जमा होता है उसका इंश्योरेंस होता है। क्रेडिट क्रिएशन की बात करें तो एनबीएफसीज जो हैं वो क्रेडिट क्रिएशन के प्रोसेस में हिस्सा नहीं लेते हैं। अब क्रेडिट क्रिएशन का जो प्रोसेस है वो एक इंपॉर्टेंट प्रोसेस है और उस पर कभी हम विस्तार से बात करेंगे कि ये प्रोसेस काम किस तरह से करता है, क्योंकि बैंकों का, का एक इंपॉर्टेंट प्रोसेस होता है, इंपॉर्टेंट काम होता है क्रेडिट क्रिएशन। ये किस तरह से काम करता है, कैसे यहाँ पर क्रेडिट क्रिएट होता है, उसको हम कभी विस्तार से समझेंगे। लेकिन जो आपके एनबीएफसीज होते हैं वो क्रेडिट क्रिएशन नहीं करते हैं, बैंक आपका क्रेडिट क्रिएशन करते हैं। इसके अलावा ट्रांजैक्शन सर्विसेज जो हैं, आप बैंकों से, आप एनबीएफसी से ट्रांजैक्शन नहीं कर सकते हैं, आप बैंकों से ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। तो ये ओवरऑल यहाँ पर आपका एनबीएफसी और बैंक के बीच में डिफरेंस हुआ। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको खासतौर पर आपको याद रखना है कि क्या-क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पर आपको मिले हैं। एक बार आप डिफरेंस समझ जाएंगे फिर आप कभी नहीं भूलेंगे कि एनबीएफसी और आपका बैंक में क्या डिफरेंस होता है। ये हमने दोनों के बीच में डिफरेंस को देख लिया। अब अंत में हम भारत के लौह अयस्क निर्यात की बात कर लेते हैं। तो देश के लौह अयस्क निर्यात में जो है हमें इस बार बढ़ोतरी देखने को मिली है। कब बढ़ोतरी हुई है? ये बढ़ोतरी हुई है फाइनेंशियल ईयर 2024-2025 का जो फर्स्ट क्वार्टर रहा है उसके दौरान हमें ये बढ़ोतरी जो है देखने को मिली है। फर्स्ट क्वार्टर का क्या मतलब हुआ? फर्स्ट क्वार्टर का मतलब हुआ 2024 का अप्रैल से लेकर के अप्रैल, मई और जून का महीना, ये जो तीन महीने रहे आपके, इन तीन महीनों के दौरान हमें जो है बेसिकली तीन महीनों का एक क्वार्टर होता है, तो इन तीन महीनों के दौरान हमें आपका जो निर्यात रहा, लौह अयस्क का निर्यात रहा, आयरन ओर का जो निर्यात रहा, उसमें आपको कितनी बढ़ोतरी देखने को मिली? साल दर साल आधार पर पाँच परसेंट की बढ़ोतरी यहाँ पर आपको देखने को मिली, यानी कि पिछले साल की तुलना में पाँच परसेंट इस बार हमने ज़्यादा जो है निर्यात किया है यहाँ पर। तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट हमारे सामने निकल करके आता है। इस बार का जो निर्यात रहा हमारे फर्स्ट क्वार्टर में वो 10.2 मिलियन टन के आसपास रहा। पिछले वर्ष की तुलना में अगर आप देखेंगे तो इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पर जो निकल करके आता है वो ये रहा कि इस बार जो हमारे चीन की हिस्सेदारी थी उसमें 10% की गिरावट आपको जो है नज़र आई है। हालांकि इसके बावजूद भी चीन की हिस्सेदारी 10% गिरी है, लेकिन इसके बावजूद भी भारत के कुल निर्यात में चीन की जो हिस्सेदारी रही वो 80% के आसपास रही। पहले ये 90% के आसपास रहती थी, लेकिन अब ये गिर करके 80% हो गई है। तो अब आपके मन में सवाल उठेगा कि अगर चाइना की हिस्सेदारी कम हुई है और चाइना सबसे बड़ा निर्यातक है, चाइना सबसे सबसे बड़ा खरीदार है, तो फिर भारत का जो निर्यात है वो बढ़ा क्यों है? वो बढ़ा इस वजह से है, उसके कारण की अगर आप बात करें, वो बढ़ा इस वजह से है क्योंकि भारत ने कुछ विविध बाजार, कुछ नए बाजार जो है खोज लिए हैं। जैसे कि छोटे-छोटे बाजार खोजे गए हैं, इंडोनेशिया हो गया, मलेशिया हो गया, इन नए बाज़ारों को भारत की जो है लिस्ट में शामिल कर लिया गया है। तो अब जो है इंडोनेशिया और मलेशिया से, मलेशिया भी जो है वो भारत से आपका आयरन ओर को ख़रीदते हैं। इसके अलावा चाइना की कम क्यों हुआ है उसकी अगर आप बात करें तो कोविड नाइन्टीन महामारी के बाद से ही चाइना की जो इकॉनमी है वो बहुत खतरे में मौजूद है। लगातार वहाँ पर हमें गिरावट देखने को मिल रही है और इसी गिरावट की वजह से आपकी स्टील की जो डिमांड है वो कम हो गई है, जबकि स्टील जो है वो आपका क्या हो, आयरन ओर का इम्पॉर्टेंट कंपोनेंट होता है। सॉरी, आपका जो आयरन ओर है वो स्टील का इम्पॉर्टेंट कंपोनेंट होता है। अब क्योंकि स्टील की डिमांड कम हो गई है तो आयरन ओर की डिमांड भी कम हो गई है, लेकिन भारत ने अपने लिए, अपने लिए नए मार्केट खोज लिए हैं। तो ये ओवरऑल यहाँ पर एक छोटी सी खबर थी। आपको यहाँ पर केवल इतना याद रखना है कि भारत का जो आयरन ओर का निर्यात है उसमें चीन सबसे बड़ा खरीदार है। कम हुई है हिस्सेदारी, लेकिन इसके बावजूद भी हिस्सेदारी अपने लेवल पर, अपने सबसे बड़े लेवल पर बनी हुई है। तो ये ओवरऑल हमने आयरन ओर के बारे में बात की। तो यहाँ पर जो हमारी खबरें थी वो समाप्त होती हैं। अब हम बात करेंगे आज के सवालों के बारे में। तो सबसे पहला सवाल अगर आप देखें, आपसे पूछा गया है कि नारी वंदन अधिनियम 2023 में महिलाओं के लिए कितने प्रतिशत आरक्षण की व्यवस्था की गई है। हमारे ऑप्शन हैं ऑप्शन ए 10 प्रतिशत, ऑप्शन बी 25 प्रतिशत, ऑप्शन सी 33 प्रतिशत और ऑप्शन डी 50 प्रतिशत। चलिए इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। अगला सवाल आप देखिए, हमारा अगला सवाल है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। हमारे ऑप्शन हैं ऑप्शन ए पीएलआई योजना केवल भारतीय उद्योगों के लिए है, ऑप्शन बी पीएलआई योजना केवल खाद्य उद्योगों को लक्षित करती है, फूड इंडस्ट्री को टारगेट करती है, ऑप्शन सी है पीएलआई योजना में वित्त पोषण राज्यों द्वारा किया जाता है और ऑप्शन डी है पीएलआई योजना का एक लक्ष्य आयात प्रतिस्थापन को बढ़ावा देना भी है। तो इसका सही जवाब क्या होगा वो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आगे सवाल देखिए आप, अगला हमारा सवाल है कि भारत में किस राज्य में अनिगमित क्षेत्र यानी कि अनइनकॉर्पोरेटेड सेक्टर से संबद्ध कर्मियों की संख्या सबसे अधिक है। हमारे ऑप्शन है option A Bihar, option B Maharashtra, option C Uttar Pradesh या फिर ऑप्शन डी तमिलनाडु। इसका जवाब भी आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। अगला सवाल अगर आप देखें, अगले सवाल में आपसे पूछा गया है कि एनबीएफसीज के विषय में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। दो कथन हमारे सामने दिए गए हैं। पहला कथन है एनबीएफसीज का नियंत्रण बैंकिंग नियमन अधिनियम उन्नीस सौ उनचास के माध्यम से होता है। दूसरा कथन है कि एनबीएफसीज के लिए शत प्रतिशत एफडीआई की अनुमति दी गई है। अब उपरोक्त कथनों में से कौन सा से कथन सही है या फिर है, ये हमें बताना है। हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए केवल एक, ऑप्शन बी केवल दो, ऑप्शन सी एक और दो दोनों और ऑप्शन डी ना तो एक और ना ही दो। आगे बढ़ें आप, इसका जवाब भी आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे। हमारा आखिरी सवाल है कि भारत में लौह के, भारत में दुनिया में भारत के लौह अयस्क का सबसे बड़ा खरीदार कौन है? हमारे ऑप्शन है option A America, option B रूस, ऑप्शन सी चाइना या फिर ऑप्शन डी फ्रांस। तो इसका जो सही जवाब है, इन तमाम पांचों सवालों का सही जवाब आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि इनका सही जवाब क्या होने वाला है। मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो में हमने जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पर बात की है वो पॉइंट्स आपको समझ में आए होंगे। और अगर वीडियो आपको पसंद आई है तो अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करना, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अगर चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आप चैनल पर पुराने हैं लेकिन आपने सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है तो भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको इस तरह की नई वीडियोज़ की अपडेट जो है वो प्राप्त होती रहे। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, ध्यान रखिए, पढ़ते रहिए। धन्यवाद।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।